लालच बुरी बला है। किसी जंगल के किनारे पर एक चरागाह था। चरागाह उस स्थान को कहते हैं जहां पशुओं को चराने के लिए लेकर जाते हैं। आसपास के गांवों के चरवाहे अपने पशुओं के झुंड के साथ वहां आते थे। जब जानवर घास चरते तब चरवाहे समय व्यतीत करने के लिए आपस में खेलने लगते। तो जब पशुएं अपना खाना खाते, वहां पर खाना चरते, उस समय सारे चरवाहे आपस में मिलकर खेलने लगते। चरागाह में एक बड़ा और पुराना पेड़ था। उसके तने में संकरे मुंह वाला बड़ा सा कोटर था। उस पेड़ के, जो बहुत बड़ा और पुराना पेड़ था, वहां उसके तने में संकरे मुंह मतलब पतले मुंह वाला एक बड़ा सा कोटर, कोटर मीन्स एक होल। चरवाहे वहां पहुंचने के पश्चात अपने साथ लाया खाना उस कोटर में रख देते थे और दोपहर में खाना निकालकर वे एक साथ खाने का आनंद लेते। वहां बैठकर दोपहर में सारे चरवाहे एक साथ मिलकर खाना खाते। एक दिन एक भूखा लोमड़ उस ओर से निकला। लोमड़ मीन्स फॉक्स, एक फॉक्स वहां से निकला। तभी उसकी नाक से खाने की गंध टकराई, जिसका पीछा करते हुए वह कोटर तक जा पहुंचा। सूंघते सूंघते वो कोटर तक जा पहुंचा जहां से वो सुगंध या गंध आ रही थी। भूख के कारण उसका पेट पिचका हुआ था, अतः वह आसानी से कोटर में घुस गया। वो बहुत भूखा था, जिस कारण उसका पेट एकदम पतला था और वो आसानी से उस पतले या संकरे मुंह वाले कोटर में जाकर घुस गया। कुछ ही देर में भूखा लोमड़ सारा खाना चट कर गया। जब उसका पेट बहुत फूल गया था, सारा खाना उसने वहां का खा लिया, जिस कारण उसका पेट बहुत सारा फूल गया, मतलब मोटा हो गया। उसने कोटर से बाहर निकलना चाहा तो फूले हुए पेट के कारण बीच में ही फंस गया। अब लोमड़ ने इतना सारा खाना खा लिया था कि उसका पेट एकदम फूल गया, जिस कारण वो कोशिश किया कि उस कोटर से बाहर आ पहुंचे, पर क्या हुआ, वो निकल ही नहीं पाया। तभी चरवाहे अपना खाना लेने वहां आए।
उन्होंने लोमड़ को देखा तो उसकी जम कर पिटाई कर दी। क्या हुआ, लोमड़ वहां से निकल ही नहीं पाया उस कोटर से, और वहां पर चरवाहे आकर उसको देख लिए और उनको सब समझ में आ गया कि इनो-, इस लोमड़ ने हमारा सारा खाना खा लिया है। तो चरवाहे ने, सब चरवाहे मिलकर उसको जमकर पीटने लगे। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि लालच बुरी बला है, यानी लालच करना बुरी बात है। कैसे? अगर लोमड़ बिना लालच करे सारा खाना ना खाता, थोड़ा ही अपना पेट जितना भर जाए उतना ही खाता, तो उस संकरे या पतले वाले मुंह वाले कोटर से आराम से बाहर निकल जाता और उसे पिटाई भी सहन नहीं करनी पड़ती। पर उसने क्या किया, भरपेट खाना खाया और उसका पेट फूल गया, जिस कारण वो कोटर से बाहर नहीं निकल पाया। तो इसीलिए कहते हैं हर चीज की अति हानिकारक होती है। आशा है आपको ये स्टोरी अच्छी समझ में आई होगी और मज़ा भी आया होगा। मिलते हैं अगले स्टोरी में। Bye bye.